निर्माता निर्देशक संजय गुप्ता ने संजय दत्त को लेकर फिल्म अलीबाग की निर्माण शुरू किए थे सन 2007 में। अलीबाग फिल्म की कहानी संजय गुप्ता के अपने निजी जीवन से काफी प्रभावित थी। इस फिल्म में केंद्रीय चरित्र एक प्रोफेसर का था, जो कि कॉलेज में बहुत लोकप्रिय थे जब वो प्रोफेसर थे। उस प्रोफेसर के पास उनके पसंदीदा स्टूडेंट्स का एक बैच था। उस बैच को छात्र कॉलेज जीवन की समाप्ति के बाद रोजी रोटी के तलाश में इधर उधर भटकते रहे, वो अपने अपने समस्याओं से जूझते रहे। जब प्रोफेसर अपने मृत्यु शय्या पर थे तो उन्होंने अपने कॉलेज जीवन के पसंदीदा छात्रों के उस बैच से मिलने की कोशिश करना शुरू कर दिए और छात्र के उन सभी समस्याओं को हल करने का प्रयास करने लग गए जिसका वो अभी सामना कर रहे हैं। इस तरह फिल्म की कहानी आगे बढ़ती है। संजय गुप्ता ने इस फिल्म की शूटिंग सन 2007 में शुरू की थी और उन्होंने एक महत्वपूर्ण भूमिका में स्पेशल अपीयरेंस के रूप में या विशेष उपस्थिति के रूप में संजय दत्त को साइन करवाया था। फिल्म के निर्माण की घोषणा 2006 के अंत में की गई थी। तब यह कहा गया था कि फिल्म की शूटिंग 2008 तक पूरी हो जाएगी और इसे रिलीज कर दिया जाएगा। फिल्म अलीबाग की हीरोइन नेहा संजय दत्त के रिक्वेस्ट पर फिल्म में अभिनय करने के लिए तैयार हुए थे। संजू बाबा ने नेहा के पति मनोज बाजपेयी से उनका फोन नंबर लेकर नेहा से इस फिल्म में काम करने का रिक्वेस्ट किया। फिल्म की शूटिंग संजय दत्त ने जून 2007 में 10 दिन के शेड्यूल पर शुरू किए। इस फिल्म के लिए संजय दत्त पर एक सोलो गाना या एक एक गाना भी शूट किया गया था, लेकिन फिर सन 2007 में ही film shoot out at Lokhandwala पर केंद्रित कुछ मुद्दों पर संजय गुप्ता और संजय दत्त के रिश्ते में खटास आ गई। अपने व्यस्त शेड्यूल के वजह से संजू बाबा को अलीबाग फिल्म के लिए वक्त नहीं मिल पाया। इसका कुछ और भी कारण था। अंत में मार्च 2008 में उन्होंने संजय गुप्ता को उनकी जगह किसी दूसरे कलाकार को लेने के लिए कहा। तब गुप्ता ने इस फिल्म में संजय दत्त की जगह irfan khan को साइन करवाए, लेकिन भुगतान या पेमेंट को लेकर irfan khan के साथ संजय गुप्ता की अनबन शुरू होगी एक दूसरे फिल्म को लेकर। irfan khan ने दावा किया कि उन्होंने सन 2009 में रिलीज हुई फिल्म एसिड फैक्ट्री में संजय दत्त को रिप्लेस किए थे, उनके जगह ली थी, लेकिन गुप्ता ने उन्हें ठीक ठाक पेमेंट नहीं किया।
वहीं इरोज एंटरटेनमेंट ने भी संजय दत्त की जगह फिल्म में irfan khan को लेने के वजह से संजय गुप्ता के खिलाफ अदालत में एक मुकदमा दायर कर दिया। इरोज का दावा था कि संजय दत्त फिल्म पर होंगे, यही शर्त पर वो फिल्म में लागत करने के लिए राजी हुए थे। इरोज एंटरटेनमेंट ने संजय गुप्ता से 18 करोड़ रुपए की मांग की। इन्हीं दमदोली के बीच अलीबाग का काम बीच में ही अटक गया। फिर 2013 में संजय गुप्ता ने संजय दत्त के साथ ही फिर से इस फिल्म को बनाने की या रिवाइव करने की कोशिश की। डेट्स और शेड्यूल भी फाइनल हो गया, लेकिन इस बार संजय दत्त को पुराने मामले की कानूनी पेचीदगियों के कारण जेल जाना पड़ा। फिल्म को रिवाइव करते समय या पुनर्जीवित करते समय संजय दत्त अपने पिछले किए हुए दृश्य को फिर से रीशूट करने के लिए बिल्कुल राजी नहीं हुए। इस मुद्दे पे भी एक समस्या आ गया। अभिनेता माधवन को भी इस फिल्म में एक चरित्र के लिए लेने का सोचा गया था, लेकिन बाद में उन्हें फिल्म से हटा दिया गया। अंततः बहुत से कारण के वजह से फिल्म का काम और आगे ही नहीं बढ़ पाया। आखिरकार अलीबाग एक शेल्व्ड प्रोजेक्ट या ठंडे बस्ते में जाया हुआ प्रोजेक्ट बन के ही रह गया। हम फिल्म प्रेमी यही उम्मीद करेंगे कि संजय दत्त और संजय गुप्ता के बीच में जो सारे प्रॉब्लम्स है वो एक ना एक दिन दूर हो जाए और जितना दूर तक काम होके इस फिल्म का काम अटक गया है उसके आगे काम होकर ये बेहतरीन फिल्म रिलीज हो। हम इसे देखना चाहते हैं।